भारत में सबसे ज़ाधा लोग ट्रेन से यात्रा करना पसंद करते हैं क्योंकि यह किफायती होने के साथ ही आराम देह भी होता है लेकिन एक शक्ष ने ट्रेन में ऐसी शरमना खरकत की जिसे जानकर आप खेरान हो जाएगे देखे ये खासी पॉर्ट दिल्ली जोदपूर के बीट चलने वाली ट्रेन में यात्रा के दुरान एक शक्ष ने महला के उपर ही पेशाब कर दिया इतना ही नहीं उस यात्री ने महला के समान को भी नहीं छोड़ा उस पर भी मुत्रत्याग कर दिया महला की शिकायद पर पुलिस ने आरोपी यात्री को गिरफतार कर लिया है आरोपी का नाम आशुतोष बताया जा रहा है जो जैपूर के बरकत नगर का रहने वाला है पेडित महला ने इस शरमनाक वाक्य को लेकर बताया कि वह दिली से जोदपूर जाने के लिए मंगलवार की दाथ को मंडोर एक्सप्रेस के एसी कोच में पती के साथ सफर कर गई थी सीट एक साथ नहीं होने की वज़े से पती पत्नी अलग अलग का अपार्टमेंट में सो रहे थे उसे दुरान एक अंजान व्यक्ती कंपार्टमेंट में आया और उसके उपर पेशाब करने लगा महला की जब अचानक निंद खुली तो उसने शौर मचा दिया महला की अवाज सुनकर कंपार्टमेंट में यात्रा कर रहे लोग उठकर उसके पास पूंचे और पूरा मामला जानकर आरोपी की पिटाई कर दी उसके बाद महला के साथ यात्रा कर रहे लोगों ने ट्रेन के टीटी को इसकी जानकारी दी शिकायत के बाद आरोपी को मंडोर रेलवे स्टेशन के पुलिस ने गिरफतार कर लिया च्रेड में महला से बत्तमीजी करने और शांती भंग करने के आरोप में आशुतोष को रेलवे कोट में पेश किया गया जहां जुर्माने के बाद उसे छोड़ दिया गया दूसरे तरफ महला के पती ने आरोप लगाया कि आरोपी के साथ उसके चार दोस्त ओर थे जो बिना टिकेट के AC कोच में सफर कर रहे थे